Hey guys, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे mango burfi. इसको बनाना बहुत इजी होता है और इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब आता है। तो शुरू करते हैं हम बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया एक कढ़ाई, उसमें मैंने डाला है एक कप नारियल का बुरादा, जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है वो हम डालेंगे। और इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो इस तरह से हम इसको रोस्ट कर लेंगे। और इसमें से जब अच्छी सी महक आना शुरू हो जाए तो हम यहाँ पे फ्लेम को बंद कर लेंगे। मीन्स हमें इसको सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही रोस्ट करना है, उससे ज़्यादा हम इसको रोस्ट नहीं करेंगे। और यहाँ पे हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो नारियल है उसका कलर बिल्कुल चेंज ना हो। तो ये देखिए हमारा जो डेसिकेटेड कोकोनट है भून कर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको एक साइड में रख लेंगे। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बिल्कुल फ्री है, क्योंकि मैं ऐसी नई नई रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और बगल में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करना ना भूलें। तो अब मैंने उसी कढ़ाई में एक गिलास दूध ऐड किया है। दूध मैंने जो हम सुबह उबाल लेते हैं वही वाला इसमें यूज़ किया है। तो जैसे दूध थोड़ा सा गर्म हो जाए हम इसमें ऐड कर लेंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पे मैंने ऐड की है हाफ कप। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चीनी को हम लोग दूध में अच्छी से घोल लेंगे। अभी मैंने फ्लेम हाई में रखी है। तो इस तरह से हम फेंटते हुए चीनी को घोल लेंगे दूध में। तो जैसे चीनी और दूध आपस में घुल जाएंगे हमको फ्लेम को लो मीडियम में कर लेना है। तो आप लोग देख सकते हैं चीनी और दूध आपस में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। और अभी हमें दूध को तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा सा थिक ना हो जाए। तो हम इसको चार से पाँच मिनट लो मीडियम फ्लेम पे ऐसे चलाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं दूध काफ़ी थिक हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ अभी। बहुत ज़्यादा हमें इसको थिक नहीं करना है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर लिया है। इससे हमारा दूध और ज़्यादा थिक हो जाएगा देखिए, और जो टेस्ट आता है हमारी मिठाई का बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसको हम एक मिनट के लिए पका लेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। ऐसे चलाते हुए हमें इसको पकाना है, छोड़ना नहीं है। और इसको हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो इसके लम्स है वो सब टूट जाए। तो ये देखिए मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुका है दूध में। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे भुना हुआ बूरा, जो हमने नारियल का बूरा भुना हुआ था, इसको भी मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल लो में कर ली है। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे, एक मिनट के लिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैंगो पल्प। तो मैंगो पल्प मैंने यहाँ पे एक कप इसमें यूज़ किया है।
तो इसको भी मिक्स कर लेंगे हम अच्छी से। तो ये बर्फ़ी बनाना बहुत इजी है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारा मैंगो पल्प है वो कोकोनट में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसमें कोकोनट का भी फ्लेवर आता है और मैंगो का भी फ्लेवर आता है और दोनों का जो साथ में फ्लेवर आता है बहुत ही यमी होता है वो। तो अभी हमें क्या करना है, इसको इसी तरह से हमें पकाना है लो मीडियम फ्लेम पे और लगातार चलाते हुए पकाना है तब तक जब तक ये थिक ना हो जाए। आप लोग देख सकते हैं हमारा मिक्सचर थिक होना शुरू हो चुका है। तो जब हमारा मिक्सचर इस कंसिस्टेंसी में पहुंच जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे घर की मलाई। तो कोई भी बर्फ़ी रेसिपी के लिए हमें फ़ैट डालना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसमें मलाई ऐड की है। अगर आप मलाई ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन फ़ैट इसमें ज़रूर डालिए आप। तो मलाई को मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मलाई से इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और जो हमारा फ़ैट डालने का काम होता है वो भी हो जाता है। तो अभी हमें इसको तब तक पकाना है जब तक ये मिक्सचर है ये पैन से एकदम अलग ना हो जाए। आप लोग देख सकते हैं मिक्सचर काफ़ी थिक हो चुका है और ध्यान रहे कि हमें अपना हाथ बिल्कुल नहीं रोकना है क्योंकि ये जल सकता है। फ्लेम हम लो मीडियम में ही रखेंगे। तो ये देखिए हमारी जो बर्फ़ी का मिक्सचर है वो पैन से अलग होना शुरू हो गया है। अब मैं इसको थोड़ी देर एक मिनट के लिए और पका लूँगी इसी तरह से, ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है एकदम अच्छी हो जाए जमने लायक। और हो सके तो आप इसमें वो वाला आम यूज़ करना जो बहुत ही मीठा वाला होता है, उससे और ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर है वो पैन से एकदम अलग हो चुका है। तो मिक्सचर हमारा रेडी है। अब मैं यहाँ पे गैस को बंद कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे एक स्टील की प्लेट ली है, मैंने उसमें थोड़ा सा घी लगाया है। घी से हम उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी ट्रे है तो आप इसको उसमें जमा सकते हैं। तो अब मैं जो मिक्सचर है इसमें फैला लूँगी अच्छी से। मिक्सचर अभी बहुत गर्म है तो आप इसमें हाथ मत लगाना। और ये मिठाई बहुत सॉफ्ट बनती है, मुंह में घुलने वाली बनती है। इसको आप सात दिन तक फ्रिज में स्टोर करके आराम से खा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने जो हमारी बर्फ़ी है मैंगो की उसको अच्छी से फैला लिया है। तो इस तरह से फैलाने के बाद अब हम इसको सेट करने के लिए रख लेंगे आधे घंटे के लिए। अगर आपको जल्दी है तो आप 15 से 20 मिनट के लिए इसको फ्रिज में भी रख के सेट कर सकते हैं।
तो ये देखिए हमारी बर्फ़ी सेट हो चुकी है। अब हम इसको कट कर लेंगे। आप इसको कोई भी शेप में काट सकते हैं जो आपको पसंद है। मैं यहाँ पे इसको सिंपल बर्फ़ी के शेप में काट रही हूँ। तो इस तरह से हम इसको काट लेंगे। अब आप चाहे इसको कोई भी अपने मनपसंद की ड्राई फ्रूट से सजा सकते हैं। तो मैं कुछ बर्फ़ी में लगा दे रही हूँ बादाम। आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी बर्फ़ी बनकर रेडी है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो जो बाकी की बर्फ़ी है उसमें मैं लगाऊंगी नारियल का बुरादा, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। तो ये तो हमने सिंपल प्लेन बर्फ़ी बनाई है। तो ये बर्फ़ी बनके तो हमारी रेडी है और जो बाकी के बर्फ़ी के पीसेस हैं हम उसको कोट कर लेंगे नारियल के बुरादे से। इससे इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और देखने में भी थोड़ी अलग लगेगी। तो ये देखिए, तो इस तरह से मैं सारी बर्फ़ी को कोट कर लूँगी। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारे इतने कम मिक्सचर से इतनी सारी बर्फ़ी बनकर रेडी है। आप इसको एक हफ्ते तक आराम से खा सकते हैं फ्रिज में रख के। तो अभी मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है। Thanks for watching. फिर मिलूंगी एक नए रेसिपी के साथ। Bye bye.